दीपक और पूजा की शादी को आठ साल हो गए थे, पर उन्हें औलाद का सुख नहीं मिला था। पूजा को दिन चढ़ते थे, पर पेट में बच्चा नहीं रुकता था, ट्यूब में ही रह जाता था। अब तो मानो अपने बच्चे के लिए पूजा और दीपक की उम्मीद ही खत्म हो गई थी। एक दिन, बस शोभा दीदी, अब तो सब जगह दीपक और पूजा दोनों को ले जाकर देख लिया। कोई डॉक्टर, हकीम किसी के पास कोई इलाज नहीं। पता नहीं मेरे बच्चों के भाग्य में क्या लिखा है। आशा, तुम चिंता मत करो, भगवान कभी कभी मनुष्य की परीक्षा लेते हैं। दीपक की माँ आशा दीपक और पूजा की चिंता में परेशान रहती थी। एक शाम, देखिए इन्हें पंद्रह दिन ऊपर हैं, पर बच्चा इनकी ट्यूब में ही पनप रहा है। हमें अबॉर्शन करना होगा। बार बार अबॉर्शन करने से इनकी एक ट्यूब पूरी तरह खराब हो चुकी है। सॉरी, अब ये कभी माँ नहीं बन सकती। हे भगवान, अब मेरे बच्चों का क्या होगा? उन्हें इतना बड़ा दुख क्यों नसीब हुआ? माँ जी, मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ? मेरे ही भाग्य में ये दुख क्यों आया? क्या अब कोई मुझे माँ कहकर नहीं पुकारेगा? माँ जी। चुप हो जा मेरी बच्ची, मैं भी तुझे क्या दिलासा दूं? मेरे पास भी इस बात का कोई जवाब नहीं है। एक उम्मीद की किरण जगी थी, वो भी छिन गई।
पूजा, डॉक्टर ने तुम्हें आराम करने के लिए कहा है ना, तुम रेस्ट करो। ज्यादा चिंता करोगी तो तुम्हारी तबीयत ज्यादा खराब हो जाएगी।
पूजा उदास रहने लगी थी, बस घर का काम करके अपने कमरे में बैठी रहती थी।
पूजा, थोड़ी देर कहीं घूमने चलते हैं, चलो तैयार हो जाओ।
नहीं दीपक, मेरा मन नहीं है, थोड़ी थकान है, आप बैठो, मैं आपके लिए चाय लाती हूँ। दीपक, मैं जानती हूँ माँ ना बनने का दुख बहुत बड़ा है एक औरत के लिए, पर मैं देख रही हूँ आज तू भी थोड़ा परेशान दिखाई दे रहा है।
माँ क्या बताऊं, पूजा के सामने मैंने आपको बताया नहीं, मेरा सारा माल वापस आ गया। क्लाइंट ने सारा माल वापस भेज दिया। पता नहीं किस्मत कहाँ खराब हो रही है। मेरे तो दुख मानो बढ़ते ही जा रहे हैं।
दीपक बिजनेस के घाटे की बात आशा से कर ही रहा था, तभी पूजा सारी बात सुन लेती है।
अरे पूजा, लाओ भाई चाय दो, कब से सर में दर्द हो रहा है। तुम्हारे हाथ की चाय पीकर मिनटों में गायब हो जाएगा।
दीपक, आप आज भी मेरे से ठीक से झूठ नहीं बोल पाते। मैंने आपकी बात सुन ली है। बिजनेस में आपको नुकसान हुआ है और मैं भी तो आपको कोई खुशी नहीं दे पाई।
पूजा, आज बोल दिया, दोबारा ना कहना। तुम हो तो मैं हूं।
दीपक काम को लेकर परेशान था, पर वो पूजा को और परेशान नहीं करना चाहता था। अगले दिन पूजा की सहेली आकांक्षा उसे मिलने आती है। नमस्ते आंटी जी, कैसी है तू पूजा? फोन पर इतनी बात हो नहीं पाई, मैंने सोचा आज इसे मिलने ही आ जाती हूँ।
बहुत अच्छा किया बेटी, वैसे भी पूजा का मन तुम्हारे आने से थोड़ा ठीक हो जाएगा। तुम दोनों बातें करो, मैं तुम्हारे लिए चाय बना कर लाती हूँ। पूजा, मुझे तेरे से एक ज़रूरी बात करनी है। क्यों ना तुम लोग किसी अनाथ आश्रम से बच्चा गोद ले लो, एक बच्चे को भी माँ बाप का प्यार मिल जाएगा। पर माँ जी और दीपक ने अगर मना कर दिया तो? तू एक बार दीपक जी से बात करके देख, शायद बात बन जाए। पूजा दीपक से इस बारे में बात करती है।
पूजा, मुझे तो बस तुम्हारी खुशी चाहिए, मैं माँ से बात करता हूँ।
दीपक, मैंने पूजा को हमेशा अपनी बहू नहीं बेटी माना है। अगर तुम दोनों अनाथ आश्रम से बच्चा गोद लेना चाहते हो तो मुझे क्या आपत्ति होगी? मेरे लिए तुम दोनों की खुशी से बढ़कर कुछ नहीं। आशा की बात सुनकर पूजा भी बहुत खुश होती है और अगले दिन दीपक और पूजा अनाथ आश्रम में बच्चे को गोद लेने के लिए पता करने लगे। पर जैसा दीपक और पूजा चाहते थे, उन्हें कहीं भी किसी अनाथ आश्रम में कोई नवजात शिशु नहीं मिला। इसके बाद तो मानो पूजा की उम्मीद में फिर से निराशा ही हाथ लगी। हे भगवान, अब मैं क्या करूँ? मेरी एक और उम्मीद भी खत्म हो गई। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ। पूजा, कहाँ है? भाई घर में इतना सुनसान क्यों है? सब कहाँ है? मुस्कान भाभी आप? अरे मानस, दीप्ति, कैसे हो दोनों? अपनी बुआ के पास इतने दिनों बाद आए हो, मेरी याद नहीं आती। सारा दिन घर पर यही शोर मचाते रहते हैं दोनों। पूजा बुआ के पास चलो मम्मी, बस आज मिलवाने ले आई। क्या हुआ? अनाथ आश्रम में कोई बात बनी? नहीं भाभी, वहाँ पर न्यूबॉर्न बेबी कोई भी नहीं है। वो लोग बोल रहे हैं कि पता नहीं अब काफ़ी दिनों से कोई बच्चा देने नहीं आ रहा। भाभी, मैं क्या करूँ? भगवान मेरी पुकार क्यों नहीं सुन रहे? अब मेरी उम्मीद बिल्कुल टूट गई है। मैं इस परिवार को खुशियाँ नहीं दे पाई। शायद मेरा ही नसीब खराब है भाभी। अब मेरी सूनी गोद कौन भरेगा? कौन मुझे औलाद देगा? मैं दूँगी तुझे औलाद का सुख। मैं तेरे लिए बच्चा पैदा करूँगी। क्यों? एक बुआ एक माँ बन सकती है ना? मुस्कान भाभी, आप मेरी खुशी के लिए, मेरे लिए इतना बड़ा फैसला लोगे? हाँ तो अपनी बहन के लिए मैं एक बच्चा पैदा करूँगी, ये मेरा वादा है। ये बात जब सबको पता चलती है, सब मुस्कान की बहुत तारीफ़ करते हैं। पूजा, मुस्कान का नौवां महीना चल रहा है। मुझे लगता है दिवाली के आसपास ही बच्चा होगा। माँ जी, डॉक्टर ने भी अगले हफ़्ते तक की डेट दी है। मैं सोच रही थी कि भाभी की देखभाल के लिए अगर मैं उनके पास ही रहूँ। हाँ हाँ और फिर वो भी तो तुम्हारे लिए इतना कुछ कर रही है। तुम्हें मुस्कान बिटिया के पास ही होना चाहिए। पूजा मुस्कान की डिलीवरी तक मायके चली जाती है और फिर एक हफ़्ते बाद धनतेरस के शुभ दिन पर मुस्कान एक प्यारी सी बेटी को जन्म देती है। ये लो पूजा, अपनी लक्ष्मी अपनी बेटी को गोद में ले लो। मेरी बेटी, मेरी लक्ष्मी, मुस्कान भाभी आपने मेरे सोने जीवन को खुशियों से भर दिया। बहन जी, आप दादी बन गए और मैं नानी। हमारे घर लक्ष्मी आई है। ये लो पूजा से बात कर लो।
हेलो माँ जी, क्या हमारे घर लक्ष्मी आई है? पूजा मेरी बच्ची हमेशा खुश रहे। माँ जी, मैं दीपक को फोन करके बताती हूँ। पूजा और दीपक एक दूसरे को फोन मिला रहे थे, तभी दीपक पूजा को बताता है,
पूजा, मैं तुम्हारा फोन मिला रहा था पर मिल नहीं रहा था।
मैं भी आपको ही मिला रही थी।
पूजा, मुझे तुम्हें एक खुशखबरी सुनानी है। मेरा जो माल वापस आया था ना, वो किसी गलतफहमी की वजह से क्लाइंट ने भेज दिया था। अब दोबारा ऑर्डर मिल गया है। आज धनतेरस के दिन इतना बड़ा ऑर्डर माँ लक्ष्मी की कृपा से मिल गया।
फिर तो बेटी के पिता को धनतेरस के शुभ मौके पर ढेर सारी बधाई हो। और फिर दीपक की खुशी का ठिकाना नहीं रहता। वो तुरंत ही आशा के साथ हॉस्पिटल पहुंचता है और बच्ची को गोद में लेता है। पूजा और दीपक की आंखों में खुशी के आंसू थे। ला, मेरी गोद में भी दे मेरी पोती, मेरी लक्ष्मी को। मुस्कान, तुमने पूजा के लिए जो किया है वो अमूल्य है बेटी। दीपक और पूजा की जिंदगी में सचमुच धनतेरस के दिन लक्ष्मी रूप में बेटी का आना उनका भाग्य ही बदल जाता है। दीपक का कारोबार भी बेटी के आते ही ठीक हो गया और माँ लक्ष्मी की कृपा से बेटी के नन्हे कदमों से पूजा और दीपक के परिवार में धनतेरस की खुशियां दुगनी हो जाती हैं। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारी kahaniyan देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकॉन पर क्लिक करना मत भूलिएगा।